और्ट्रेफर्ड मैंचेस्टर में खेले जा रहे भारत बनाम पाकिस्तान के बीच विश्वकप के सबसे बड़े मुकाबले में भारती टीम के सलामी बल्लेबाज रोहिच शर्मा ने बल्ले से धमाल मचाते हुए शतकी पारी खेली वंडे में उनका यह लगातार पाचवा 50 प्लस स्कोर है रोहिच शर्मा ने 85 गेंदों में शतक पूरा किया वंडे में उनका यह 23 वाश शतक है शतकी पारी से रोहिच शर्मा ने कई बड़े विश्व किर्थिमान हासिल कर लिये हैं भारती टीम के सलामी बल्लेबाज रोहिच शर्मा एक दिवस्य क्रिकेट के सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले भारती खिलाडी बन गए हैं उन्होंने धोनी को पीछे छोड़ा रोहिच शर्मा ने इंग्लेंड की धर्ती पर वंडे क्रिकेट में सरवाधिक छक्के लगाने वाले भारती खिलाडियों की सूची में सौरव गाउंगली का रिकॉर्ड तोड़ दिया रोहिच और राहुल शर्त की साज़िदारी निभाने वाले चोथे भारती जोड़ी बन गई है 34 गेन में 50 वा रन पूरा करते ही रोहिच ने अपने वंडे करियर का सबसे तेज अर्ध शतक जमाया रोहिच और राहुल की सलामी साज़िदारी से पहली दफा भारत विश्र कप में लगातार दो पारियों में सलामी बल्लेबास द्वारा शतकी साज़िदारी बन पाई रोहिच चर्मा ने वंडे में लगातार पांच पारियों में 50 प्लस रन की पारी खेली वे ऐसा करने वाले छटे भारतिये खिलाडी बने रोहित चर्मा विश्र कप में 3 या 3 से अधिक 50 प्लस स्कोर बनाने वाले चोथे भारतिये खिलाडी बने नवजोज सिद्धु 1987, लगातार 4, सचिन तेंदुलगर 1996, 4 युवराथ से 2011, 3, रोहित चर्मा 2019, 3 रोहित चर्मा इंग्लेंड की धर्ती पर सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले भारति खिलाडी बने उन्होंने सचिन के 3 शतकों का रिकोर्ड तोड़ा शिकर धवन, रोहित चर्मा, सचिन तेंदुलकर रोहित चर्मा विश्रुकप में पाकिस्तान के खिलाफ शतक लगाने वाले दुसरे खिलाडी बने अगर आपको हमारी ये खबर पसंद आई तो लाइक और शेयर करें और ऐसी ही कुछ खबरों से हमेशा जुड़े रहने के लिए MFY News को सब्सक्राइब जरूर करें MFY News हमेशा सच के साथ